चलिए आज जो हम बात करने वाले हैं वो एक पोएम की बात करने वाले हैं, क्लास थर्ड की, यूनिट फोर्थ है। जो पोएम का नाम है वो है आपका सी सॉन्ग। अच्छा, सी सॉन्ग का मतलब होता है समुद्र का गीत। तो समुद्र का गीत कैसा हो सकता है, तो इसमें जो बताया गया है, इसका अगर हम ओवरऑल सार की बात करें तो इसमें बताया गया है एक शंख के बारे में, एक शंख की कहानी है कि शंख किस तरीके का होता है और कहाँ पाया जाता है और उसमें से कैसी आवाज़ आती है जो एक सॉन्ग की तरह लगती है, गीत की तरह लगती है, जो समुद्र के किनारे मतलब पाया जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है have you ever collected shells, यानी सबसे ऊपर लिखा है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप इसे कि have you ever collected shells, क्या तुमने कभी सेल्स को यानी जो शंख है उनको कभी इकट्ठा किया है। और इकट्ठा कैसे कर सकते हैं, इकट्ठा करने के लिए जैसे कभी मान लीजिएगा आप समुद्र के किनारे गए हों तो वहाँ पर आपने देखा होगा कि एक मतलब स-, आ, गोल गोल टाइप में मतलब कुछ पत्थर टाइप मतलब पड़े रहते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, शंख बोलते हैं। अच्छा, या कभी आप गए हों गंगा के किनारे तो वहाँ पर भी आपने देखा होगा छोटे-छोटे टाइप के रहते हैं, या फिर कभी जंगलों में भी देखा हो तो एक ग्राड़ होती है शंख की तरह, तो मतलब इस प्रकार के मतलब शंख होता है, जैसा जनरल बेसिस पे आपने देखा भी होगा। तो यहाँ पर ये पूछा जा रहा है have you ever collected shell, shells का मतलब होता है शंख, क्या तुमने कभी शंख को जो है मतलब इकट्ठा किया है। आगे ये प्रश्न पूछा गया, अब इसका जवाब आपको देना है। आगे है इंजॉय this poem, इस पोएम का आनंद लीजिए। अबाउट आ सेल, एक शंख के बारे में है, that sings यानी जो गाता है, यानी एक ऐसे शंख की हम इसमें बात करने वाले हैं जो गाता है या जिससे आवाज़ आती है। तो देखते हैं ज़रा ये क्या है सी सॉन्ग। सबसे पहले लिखा है फर्स्ट लाइन में बेटा, यानी इसका स्टू-, आ, पोएम का टाइटल है सी सॉन्ग यानी समुद्र का गीत, और इसकी पहली पोएम की लाइन है I found a cell, यानी I found a cell का मतलब है I found मतलब मैंने पाया, यानी फाइंड के सेकंड फॉर्म है फाउंड, मैंने पाया, आ सेल एक शंख को पाया। इसके अलावा अब जो शंख था वो कैसा था, आ करली वन, यानी जो शंख था वो कैसा था, करली वन था। करली वन जैसे आपने सुना हो करली हेयर यानी घुंघराले बाल, तो वो कैसा था, वो छल्लेदार था। जैसे आप देख भी रहे होंगे फोटो में, इसके फोटो में देख रहे हैं कि इसके हाथ में जो है एक शंख लगा है और देख रहे हैं उस पर मतलब लाइन सी खिंची हुई है छल्लादार, तो यानी जो शंख था वो कैसा था, छल्लेदार था, यानी उसमें उसके ऊपर मतलब क्या है, गोल गोल धारियाँ थी। तो यानी I found a cell मतलब मैंने एक मतलब मुझे एक शंख मिला और वो कैसा था, छल्लादार था। इसके अलावा है लाइंग यानी वो पड़ा हुआ था, on the sand, on the sand मतलब ऑन मतलब पर, the sand मतलब रेत, यानी वो रेत पर पड़ा हुआ था। तो यानी जो शंख मिला है वो कहाँ पर पड़ा हुआ था, लाइंग का मतलब होता है बेटा पड़े रहना, तो लाइंग मतलब वो पड़ा हुआ था, ऑन the sand मतलब वो रेत पर पड़ा हुआ था, यानी वो उसको मिला है। यहाँ पर जो मतलब कवि है वो कह रहा है कि वो मुझे मतलब ये जो छोटा बच्चा है कि मुझे लाइंग ऑन the sand मतलब वो रेत पर पड़ा हुआ मिला। इसके अलावा आगे है I picked it up, यानी I picked it up का मतलब मैंने उसे उठाया, पिकअप मतलब होता है उठाना, तो I picked it up मतलब मैंने इसे उठा उठाया, एंड और टुक it home और मैं इसे घर ले आया, यानी मैं उसे मैंने उसे उठाया और मैं उसे घर ले आया। अच्छा आगे है cold inside my hand, cold का मतलब होता है बेटा ठंडा वैसे तो, ठीक है, इनसाइड मतलब के अंदर होना, my hand मतलब मेरे हाथ, तो मेरे हाथ के अंदर मुझे क्या लगा, ठंडा ठंडा लगा वो, यानी जो शंख है, मान लीजिएगा शंख है समुद्र किनारे है, तो मान लीजिएगा वो आ, पानी के किनारे पड़ा हुआ है तो उसके ऊपर पानी बह रहा है, तो वो कैसा था, ठंडा था, मतलब वो ठंडा ठंडा लग रहा था, मानो जैसे हाथ में कुछ बर्फ़ को ले रखा हो, ठीक है, जैसे आइस को ले रखा हो, बर्फ़ को ले रखा हो, तो हाथ में वो ठंडा ठंडा लग रहा था, नहीं वो जो शंख था वो ठंडा था, तो हाथ में मतलब ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कुछ ठंडा ठंडा ले रखा हो। इसके अलावा आगे है बेटा, आगे देखेंगे, आगे की लाइनों में क्या लिखा है। आगे की लाइनों में जो लिखा है ये लिखा है mummy looked at it and then she held it to my ear, यानी वो घर लेकर के पहुंचा, हमने कहा ना कि उसने उठाया और उसे वो घर ले आया। अच्छा तो मम्मी ने क्या किया है, लुक्ड मतलब देखा, मम्मी लुक्ड मतलब मम्मी ने उसे देखा, एट it मतलब उसको, एंड और, देन मतलब तब, सी मतलब उसने यानी मम्मी ने, हेल्ड it मतलब इसको रखा, पकड़े रखा, टू my ear मेरे कान के पास, यानी मम्मी जी ने क्या किया, कान के पास मतलब उसे पकड़ के मेरे लगा दिया, यानी मम्मी जी ने उसे देखा और तब उन्होंने मतलब मेरे कान के पास लगा दिया, जैसा कि देख रहे होंगे फोटो में भी कान के पास ये लगा दिया है, ठीक है। वैसे ये होल्ड की सेकंड फॉर्म है, हेल्ड मतलब पकड़ना होता है, लेकिन यहाँ पर क्या मतलब से मतलब उसे कान के पास ले गई, तो जो मॉम है उन्होंने क्या किया, कान के पास ले गई। इसके अलावा आगे क्या है, and from the shell there came a song, यानी एंड मतलब और, फ्रॉम the cell मतलब शंख से, there came a song, there came a song का मतलब है यानी वहाँ से एक गाना सुनाई दिया, यानी एंड मतलब और, फ्रॉम the cell मतलब शंख से, there came a song मतलब एक गाना सुनाई दिया। इसके अलावा अब, अब आप कह रहे होंगे गाना कैसे सुनाई देगा, तो भाई गाना की बात ऐसी है, कभी-कभी आपने बेटा देखा हो, जैसे मान लीजिए आप नहा रहे हैं, पता चले आप लोटा को या मग्घा को अपने कान पे लगा लें तो आपको एक आवाज़ आती है, सुर सुर की आवाज़ आती है। तो जो सुर सुर की आवाज़ आती है ना, तो ऐसे ही शंख को जब आप लगाएंगे तो वहाँ से भी ऐसी ही सुर सुर की आवाज़ आएगी। और वो जो है एक ये इमेजिनेशन, एक कल्पना है कि वो उसको बच्चे को क्या लग रहा था, एक गाने की तरह लग रहा था, एक गीत की तरह लग रहा था। यानी जो वहाँ से सुर सुर की आवाज़ आ रही थी शंख से, वो उसे गीत की तरह मतलब एक गाने की तरह सुनाई दे रही थी। जैसे कि कभी-कभी आप नहाते में कोई मान लीजिएगा मग्घा है या फिर कोई लोटा है, उससे आप नहा रहे हैं और उससे कान पे लगा लें तो वहाँ से भी क्या आएगी, आपको एक सुर सुर की आवाज़ आएगी। तो वो उसे महसूस हो रही थी गाने की तरह, तो यानी गाने की तरह वो बज रहा था। अच्छा, जो आवाज़ आ रही थी ग-, ग-, गाने की वो कैसी थी, सॉफ्ट, मतलब वो कोमल थी, एंड और स्वीट मीठी थी, एंड क्लियर और स्पष्ट मतलब उसको सुनाई दे रही थी। यानी जो जैसे कि आप मान लीजिएगा कभी गए हो समुद्र के किनारे, गंगा के किनारे, जब पानी बहता रहता है तो वहाँ से क्या होता है, एक साए साए की आवाज़ आती है, एक जल की आवाज़। ऐसे ही शंख में से वो आवाज़ आ रही थी और वो ऐसा ही महसूस होता है जैसे कि एक मान लीजिएगा समुद्र के किनारे एक पानी की आवाज़ होती है या फिर एक गंगा के किनारे आवाज़ होती है, तो उसी से मतलब वो जो है एक गीत के रूप में उसे महसूस हो रही थी। और इसीलिए इस पोएम का नाम रखा गया है सी सॉन्ग, यानी इसलिए इस पोएम का क्या नाम रखा गया है, सी सॉन्ग, यानी समुद्र का गीत, इसलिए इसका नाम समुद्र का गीत रखा गया है। ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर बेटा। आगे है I was surprised. I was surprised का मतलब है मैं चकित था, यानी मैं चौ-, मैं चौंक गया। सरप्राइज्ड होता है बेटा चकित होना, यानी मैं चौंक गया या मैं दंग रह गया, मैं चकित हो गया। आई लिसन्ड हार्ड, आई का मतलब है मैंने, लिसन्ड मतलब सुना, हार्ड मतलब वैसे कठिन होता है, लेकिन यहाँ पे हार्ड कठिन से नहीं, यहाँ पे मतलब है कि मैंने उसे देर तक सुना, यानी मैं उसे देर तक सुनता रहा। आई लिसन्ड हार्ड का मतलब मैं उसे, यानी मैंने उसे कान को, कान के पास देर तक लगाए रखा और मैं उसे सुनता रहा। आगे है बट, लेकिन, इट मतलब यह है, वॉज मतलब था, रियली मतलब वास्तव, ट्रू मतलब सच्चा। ये वास्तव में सच्चा था, मतलब वास्तव में ही मतलब एक गाने की तरह मतलब मुझे सुनाई दे रहा था, वो गाने की तरह उसमें से आवाज़ आ रही थी जैसे वो एक समुद्र का ही गीत है, तो उसे वो समुद्र का गीत फील हो रहा था, ठीक है, शंख में से। इसके अलावा आगे है I wish. अब यहाँ पर ये जो बच्चा है I wish, इसका मतलब होता है बेटा काश, यानी अब यहाँ पे कल्पना कर रहा है, अब, अब ये तुम्हारे लिए एड्रेस करने वाला है, जो हम तुम पढ़ रहे हैं उसके लिए वो एड्रेस कर रहा है। काश, I wish, काश, you would find a nice big shell, यानी you would find, काश तुमको भी मतलब ये मिलता। I wish you would find a nice, मतलब you would मतलब you did कोई शॉर्ट में कर रखा है इन्होंने, मतलब डी लगा करके वुड, you would find, काश तुमको भी मिलता। अ नाइस मतलब अच्छा, बिग मतलब बड़ा, सेल मतलब शंख, काश तुमको भी एक अच्छा बड़ा शंख मिलता। और इसके अलावा वो कह रहा है ये इच्छा है उसकी, ये कामना है, यानी इच्छा कर रहा है, कल्पना कर रहा है कि काश तुमको भी मतलब एक अच्छा बड़ा शंख मिलता। और एंड और Hear it to singing too, और तुम भी उसको जो है ऐसे ही कानों पर लगा के सुनते तो मतलब बड़ा अच्छा फील होता। तो यानी वो कल्पना कर रहा है कि काश तुमको भी मतलब एक ऐसा बड़ा शैल मिलता और तुम भी उसे कानों से लगा करके सुनते। तो ये इस तरीके से क्या है बेटा, ये एक पोएम थी आपकी क्या, सी सॉन्ग यानी समुद्र का गीत। तो उम्मीद करता हूँ ये बेटा समझ में आई होगी। इसके अलावा कम समझ में आई हो तो आपको क्या करना है, इसके लिए आपको जो है इसको एक बार और दोबारा मतलब जो है अपना वीडियो को दोबारा देख लेना है, आपको पसंद मतलब ये समझ में आ जाएगी। इसके अलावा ये वीडियो पसंद आए तो क्या करो, अपने जो दोस्त हैं उनके साथ शेयर कर दो, ठीक है, लाइक कर दो, और जैसी भी पोएम लगी इसके लिए आप कमेंट भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें कुछ न्यू वर्ड्स हैं, वही सेल मतलब शंख, हेल्ड मतलब पकड़े रहना, सरप्राइज मतलब चकित हो जाना, और इसके अलावा करली मतलब होता है आपका वैसे घुंघराले, लेकिन यहाँ पर मतलब है तुम्हारे छल्लेदार, क्लियर मतलब स्पष्ट। सेल मतलब शंख, फिर से देख लो, हेल्ड मतलब पकड़े रहना, सरप्राइज मतलब चकित हो जाना, और करली मतलब आपका छल्लेदार, क्लियर मतलब स्पष्ट। तो उम्मीद करता हूँ ये समझ में आई होगी। तो आज का क्लास हम यहीं छोड़ेंगे, बाकी चर्चा हम किसी और वीडियो में करेंगे। So thank you so much, bye bye.